Hello friends, welcome to this video class. Friends, इस वीडियो क्लास में मैं कुछ parajumble tricks आपको बताऊंगा, कुछ PQRS के क्वेश्चंस आपको सॉल्व कर पाऊँ कर पाऊँगा और किस तरीके से इन क्वेश्चंस को किया जाता है, किस तरीके से ये क्वेश्चंस SSC एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, अलग अलग पैटर्न इसके क्या हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और बेसिक गाइडलाइंस क्या होती हैं, किस तरह से आप इनको इन क्वेश्चंस को जल्दी से जल्दी आप सॉल्व कर सकते हैं, तो ये हम डिस्कस करेंगे इस क्लास में। देखिए, ये कुछ बेसिक गाइडलाइंस हैं और इससे पहले का जो वीडियो क्लास था, प्रीवियस वीडियोस में भी मैंने इनको डिस्कस किया था, लेकिन शॉर्ट में ब्रीफली एक बार मैं और डिस्कस करता हूँ। देखिए, कोई भी पैराग्राफ जो स्टार्ट होता है उसका एक टाइटल सेंटेंस होना चाहिए। सबसे पहले उसमें एक टाइटल सेंटेंस आना चाहिए और टाइटल सेंटेंस वो सेंटेंस होता है जिसमें नाउन या किसी का नाम आता है, ठीक है। तो ये सबसे सबसे बड़ी बेसिक गाइडलाइन है। अब देखिए, सबसे पहले यदि आप टाइटल सेंटेंस निकाल लेते हैं, जिसको जिसको हम मेन पैराग्राफ का मेन सेंटेंस बोलते हैं, स्टार्टिंग सेंटेंस बोलते हैं, उसको यदि आप निकाल लेते हैं तो समझ समझ सकते हैं आपके आधा काम आपका हो गया। उसके बाद उस सेंटेंस से फिर फर्दर सेंटेंसेस को आपको लिंक करके <clears throat> उसको आपको बनाना है। अब देखिए, कौन सा सेंटेंस फर्स्ट हो सकता है। ऐसे सभी सेंटेंस जिसमें नाउन हो या एक पर्टिकुलर टाइटल हो या किसी चीज का नाम हो, वो फर्स्ट सेंटेंस हो सकते हैं, ठीक है। और नाउन को नॉर्मली नाउन को हम रिप्लेस करते हैं प्रोनाउन से, यानी प्रोनाउन वाला सेंटेंस जो है वो बाद में आएगा, नाउन वाला सेंटेंस पहले आएगा। प्रोनाउन कौन से होते हैं? ये है सारे प्रोनाउंस, ठीक है। ये यहां पर देख सकते हैं, ही है, शी है, इट है, दे है, दोज है, दीज है, बट है। ये तो खैर कनेक्टिंग वर्ड है, बट है, हैंस है, इफ है, हाउएवर है। किसी भी सेंटेंस में यदि ये वर्ड हैं तो वो फर्स्ट सेंटेंस नहीं होगा, वो बाद में आएगा, क्योंकि ये प्रोनाउंस हैं और ये हैं आपके बट, हैंस वगैरह, ये कनेक्टिंग वर्ड्स हैं, ये बाद में आते हैं, ठीक है। पूरे सेंटेंसेस को पढ़ना जरूरी नहीं है, केवल आपको लिंकिंग वर्ड्स को देखना होता है और इन बेसिक गाइडलाइंस को फॉलो करना होता है, लॉजिकल रीजनिंग को आपको अप्लाई करना होता है। कैसे आप अप्लाई करते हैं ये मैं बताऊंगा इस वीडियो क्लास में। देखिए, यहां पर ए बी सी डी चार ये सेंटेंसेस दिए हैं। इस वीडियो क्लास में मैंने अलग अलग तरीके के PQRS क्वेश्चंस लिए हैं ताकि आपको सभी तरीके के क्वेश्चंस के बारे में जानकारी हो जाए। तो ए बी सी डी भी यहां पर रख सकते हैं, PQRS भी यहां पर रख सकते हैं, एक्स वाई जेड यहां पर रख सकते हैं। अलग अलग तरीके के पैटर्न में ये parajumble के क्वेश्चंस जो हैं ये पूछे जाते हैं। अब यहां पर देखिए आप, The cafe's owner, the cafe's owner, यहां पर क्या लिखा है, कैफे से पहले लगा हुआ है द, द लगा हुआ है, द कैफेज ओनर, यानी ये सेंटेंस फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता। आर्टिकल वाले जो सेंटेंस होते हैं जिसमें द लगा रहता है वो फर्स्ट सेंटेंस नहीं होते नॉर्मली, क्योंकि पहले उसका रेफरेंस कहीं ना कहीं आया होगा। जैसे किसी नाउन को यदि आप फर्स्ट टाइम बोलेंगे तो उसको आप ए बोलेंगे, ए हाउस बोलेंगे या ए मैन बोलेंगे। उसके बाद उस पैराग्राफ में जब फर्दर उसको आप स्टेट करेंगे तो उसको आप बोलेंगे द मैन या द हाउस, इस तरीके से आप बोलेंगे। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि इसमें द लगा हुआ है, यानी ये सेंटेंस फर्स्ट नहीं हो सकता। नन ऑफ देम, इसमें देम लगा हुआ है, प्रोनाउन है, ये फर्स्ट नहीं हो सकता। हेयर यू सिप, ये किसी मतलब यहां पर आप सिप करते हैं, मतलब किसी प्लेस के बारे में बता रहे हैं, तो ये फर्स्ट नहीं हो सकता। दिस कैफे, देखिए यहां पर ये सेंटेंस फर्स्ट होगा क्योंकि ये एक नाउन है, इस कैफे के बारे में, एक पर्टिकुलर कैफे के बारे में बता रहे हैं। तो डी सेंटेंस जो होगा आपका फर्स्ट होगा। मैं रख देता हूं यहां पर, this cafe which has just opened in Tokyo is not for the faint hearted. ये कैफे जो, जो अभी, अभी टोक्यो में स्टार्ट हुआ है, ये फेंट हार्टेड के लिए नहीं है। फेंट हार्टेड का मतलब क्या है, जिनका, जिनका दिल कमजोर है, ठीक है। आप देखिए, here you sip your drink in the company of thirty five, thirty five snakes. Snakes कैसा होता है, स्नेक्स से डर लगता है, जो कि फेंट हार्टेड के लिए नहीं होता है। तो इसके बाद डी के बाद सी ही आ सकता है इसमें, और डीसी, अब देखिए मैंने केवल दो ही सेंटेंस पढ़े, ये पढ़ा और ये पढ़ा, बाकी ये वाले सेंटेंस मैंने नहीं पढ़े। और यहीं से ये दो सेंटेंस पढ़ने के बाद आपको यहां पर ऑप्शंस पर देखना है नीचे। देखिए डी और सी ही इसमें इनिशियल पेयर बन सकता है, और डी और सी का केवल सेकंड में ही इसमें ऑप्शन दिया गया है, D C, D C B है, यानी बी ए को मैंने कंबाइन नहीं किया, केवल डी सी को मैंने किया, और डी सी का केवल एक ही पेयर है, इसलिए आंसर इसमें यही होगा। देखिए इसमें कितना टाइम आपका बचेगा। अब देखिए डी सी के बाद यदि आप बी लगाएं तो ये सही आएगा। देखिए यहां पर हमने सी में स्नेक्स की बात की है और उस स्नेक नाउन को यहां पर रिप्लेस किया है नन ऑफ देम प्रोनाउन से, नन ऑफ देम। पहले स्नेक्स के बारे में बोला, उसके बारे, उसके बाद बोला कि none of them are venomous, मतलब उसमें से कोई भी जहरीला नहीं है। और उसके बाद आप द कैफे ओनर सेज ये आप बोल सकते हैं। तो यहां पर आपका आंसर होगा डी सी बी ए। तो ये है सही तरीका। इस वीडियो क्लास में मैं कई तरीके के PQRS क्वेश्चन आपको बताऊंगा, ठीक है। अब देखिए यहां पर देखिए एन एनवायरमेंटल ग्रुप यहां से स्टार्ट नहीं होगा। A 4.7 मीटर लॉन्ग वेल, देखिए वेल एक नाउन है, यहां से स्टार्ट हो सकता है। इट इज वेरी डिस्गस्टिंग, ये प्रोनाउन है, यहां से स्टार्ट नहीं होगा। द एनिमल, मतलब पर्टिकुलर एनिमल की बात कर रहे हैं, तो द वाला मैंने सेंटेंस बताया था कि बाद में आएगा, ठीक है। इसमें प्रोनाउन है।
ये sentence, an environmental group performed a necro necro necropsy on the animal, मतलब इस पर्टिकुलर एनिमल के बारे में बात की गई है, इसमें भी द एनिमल आया है तो ये सेंटेंस फर्स्ट नहीं हो सकता। ये सबसे बेस्ट तरीका है करने का। देखिए, a 4.7 metre long whale died on Saturday in Philippines where it was stranded a day earlier. Stranded का मतलब होता है कहीं पर फंस जाना, तो इसमें वेल की बात हो रही है, ये सेंटेंस बी से ही स्टार्ट होगा क्योंकि वेल यानी नाउन दिया है, ठीक है। A 4.7 metre long whale died on Saturday in Philippines where it was stranded a day earlier. इसके बाद आप यहां पर देखते हैं क्या लिखा है, an environmental group performed a necropsy on the animal. पहले वेल बोला, उसके बाद उसको द एनिमल से रिप्लेस किया, ठीक है। पहले कोई पहले सेंटेंस में मैं ए बोलूंगा, उसके बाद मैं द बोलूंगा, तो बी के बाद इसमें इसमें द आएगा, ठीक है। मतलब एक वेल है, उस वो उस वो मर गई है वहां पर, ठीक है। तो एक एनवायरमेंटल ग्रुप ने जब स्टडी की तो तो क्या पाया, उसके पेट में काफी सारा प्लास्टिक पाया, ठीक है। तो ये सही है, जिसकी वजह से जब प्लास्टिक मिला तो उसकी वजह से उसकी डेथ हो गई। तो यहां पर हम बोलेंगे द एनिमल डाइड, ठीक है। B then A then plastic मिला, उसके बाद डाइड हम बता रहे हैं कि वो उसकी डेथ हो गई। तो B A then D then हम बोल सकते हैं it is very disgusting. B A D C इसमें आपका आपका आंसर बनेगा। बी ए डी सी इसमें दिया है थर्ड में, तो ये इसमें आपका आंसर बनेगा। अब देखिए किस तरीके से मैंने लॉजिकली सेंटेंसेस को कंबाइन किया, कनेक्ट किया, ये आपको सीखना है और उसके बाद मॉक टेस्ट के थ्रू आपको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। ये एक ऐसा एक ऐसा सेक्शन है इंग्लिश इंग्लिश सेक्शन का कि काफी ये स्कोरिंग है और इसमें एक एज आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए ये सेंटेंस देखिए, इसमें PQRS दिया गया है। तो इसमें मैंने इस वीडियो क्लास में मैंने अलग अलग तरीके के PQRS सेंटेंसेस लिए हैं, ठीक है। इट हैड बीन, इट से स्टार्ट नहीं होगा सेंटेंस, इट प्रोनाउन है। One dull dark day in autumn I was travelling, यहां से स्टार्ट हो सकता है क्योंकि आई, क्योंकि यहां पर एक्चुअली यहां पर क्या स्टोरी शुरू हो रही है यहां से, ठीक है। दिस से स्टार्ट नहीं होगा, this was the house of Roderick, क्योंकि दिस भी एक प्रोनाउन होता है। लेकिन यहां से मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि यहां से स्टोरी स्टार्ट हो रही है। One dull dark day in autumn I was travelling on horseback, ठीक है। स्टोरी ऐसे ही स्टार्ट होती है, पैराग्राफ भी एक, एक शॉर्ट स्टोरी ही होती है।
One dull dark day in autumn, autumn का टाइम था, पतझड़ का टाइम था। I was travelling on horse back through our dreary stretch of countryside. Countryside से मैं गुजर रहा था, गांव, गांव का एक, अ, अ, वो स्टोरी है यहाँ पर, वहां से मैं गुजर रहा था, राइटर बोल रहा है, ठीक है। जब वो गुजर रहा है वहां से, वहां से वो ट्रेवलिंग कर रहा है, तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद चलते चलते रात हो जाएगी, ठीक है। तो लॉजिकली ये आना चाहिए, एट नाइट फॉल, जब, जब रात हुई, I came in sight of the house of usher, मेरे को एक अशर का हाउस, हाउस मिला, ठीक है। जब हाउस मिला तो उसके बाद आप बोलेंगे this was the house of Rodrigues, यानी ये हो जाएगा फर्स्ट, ठीक है, ये हो जाएगा सेकंड, ये हो जाएगा थर्ड और ये हो जाएगा फोर्थ, यानी क्यू एस आर पी, ठीक है, क्यू एस आर पी इसमें आपका सीक्वेंस बनेगा। देखिए इस तरह के सेंटेंस, इस तरह के पी क्यू आर एस के जो क्वेश्चंस हैं ये टीयर वन में आपसे इस तरह से पूछे जाएंगे, और टीयर टू में थोड़ा सा एडवांस लेवल के क्वेश्चंस हैं जो मैंने प्रीवियस वीडियोस में उनकी प्रैक्टिस कराई है आप, आप, आ, आपसे, तो उनको भी आप देख सकते हैं। अब यहां पर देखिए इन अदर कंट्रीज, अदर आ गया, अदर प्रोनाउन होता है, ठीक है, इन सम कंट्रीज। देखिए यहां पर क्यू एंड पी का एक पेयर बन जाएगा, क्योंकि पहले मैं बोलूंगा इन सम कंट्रीज, उसके बाद मैं बोलूंगा in other countries. Definitely Q and P का इसमें एक, एक मैंडेटरी पेयर बन रहा है। मैंडेटरी पेयर मतलब ये लॉजिकली रिलेटेड है। और इन अदर कंट्री यहां से स्टार्ट नहीं होगा, इन सम कंट्री यहां से स्टार्ट नहीं होगा, इट इसमें प्रोनाउन है यहां से स्टार्ट नहीं होगा, फ्रस्ट्रेशन ये एक नाउन है, यहां से सेंटेंस स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। Frustration is a global cancer. उसके बाद मैं बोलूंगा it has spared no country, मतलब इसने किसी भी कंट्री को नहीं छोड़ा है, सभी कंट्रीज में फ्रस्ट्रेशन है लोगों में, ठीक है। तो आर एस से सेंटेंस स्टार्ट होगा। अब आर एस का इसमें एक ही ऑप्शन है, फर्स्ट देखिए आर एस, उसके बाद आ जाएगा क्यू और पी, ये अदर वाला सेंटेंस बाद में आएगा, पहले हम मैं बोलूंगा इन सम कंट्रीज, फिर मैं बोलूंगा इन अदर कंट्रीज, यानी क्यू पी वाला जो पार्ट है ये बाद में आएगा और सेंटेंस आर और एस से स्टार्ट होगा। तो इसका आंसर आपका जो बनेगा वो बनेगा आर एस क्यू पी, ठीक है। अब यहां पर देखिए, यहां पर देखिए the real purpose underlying this, इसमें दिस दिया है, दिस प्रोनाउन होता है, फर्स्ट सेंटेंस नहीं बन सकता ये। ही फर्स्ट सेंटेंस नहीं बन सकता, प्रोनाउन है। मैन ये नाउन है, फर्स्ट सेंटेंस बन जाएगा ये। इट प्रोनाउन है, फर्स्ट सेंटेंस नहीं बन सकता, यानी सेंटेंस यहां से स्टार्ट होगा। Man is something much greater than an intelligent being, यहां पर मैन आ रहा है, इस मैन को मैं रिप्लेस करूंगा इस ही से, ही हैज, यानी आर क्यू से सेंटेंस स्टार्ट होगा, R and Q, man then he, R then Q, R then Q, R Q का इसमें एक ही पेयर है, R Q P S, R then Q ठीक है, देन पी। अब देखिए यहां पर एक मैक्सिम के बारे में बात हुई है। मैक्सिम होता है एक कहावत, और उस मैक्सिम एक नाउन है और उस नाउन को रिप्लेस किया गया है यहां पर इट से। इट टेल्स अस, पहले मैक्सिम बोला है फिर बोला है इट टेल्स अस, यानी पीएस बाद में आएगा। यानी इसमें आपका, इसमें आपका जो पेयर बनेगा वो बनेगा R Q P S, R Q P S इसमें आपका पेयर बनेगा, आर क्यू पी एस यहां पर है, तो ये इसका आपका आंसर होगा। ठीक है, अब देखिए ये, ये टाइप टू के मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हैं, इस तरह के क्वेश्चंस भी आते हैं। इसमें क्या है कि यहां पर ये पार्ट दिया गया है, अब इसको आपको एक्स वाई जेड के पेयर में बनाना है। We have seen that when, when के बाद इसमें वी ही आ सकता है। When we deny that a mental image can, can के बाद यहां पर कैन के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, तो can occupy any portion of space we need not, we need not के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, तो इसमें Z by and X, Z then by then X, Z then by then X, Z then by then X, four इसमें आपका आंसर बनेगा। ठीक है, ये जरूरी नहीं है, ये, ये रीडिंग बेस्ड होते हैं सारे सेंटेंसेस। यदि आप रीडिंग अच्छी करते हैं तो इस तरह के सेंटेंसेस को आप कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि वोकेबलरी आपकी अच्छी हो या उसका मीनिंग आपको समझ में आए। अब देखिए अनदर मेजर डिफरेंस, डिफरेंस के बाद क्या आता है? डिफरेंस अंतर, अंतर दो चीजों के बीच में होता है। डिफरेंस बिटवीन हो सकता है या डिफरेंस इन कंपैरिजन भी बोल सकते हैं हम। Difference in comparison with the solar, solar के बाद सिस्टम ही आ सकता है। ठीक है, सोलर के बाद सिस्टम ही आ सकता है, यानी ये फर्स्ट होगा, ये सेकंड होगा, और पैकिंग ऑफ, पैकिंग हम किसकी करेंगे? सेवन प्लैनेट्स की बात हो रही है, तो यहां पर भी जेड बाय और एक्स, जेड बाय एक्स, ये आंसर होगा इसका फर्स्ट। यहां पर देखिए not only people have buying, buying के साथ क्या वर्ड जुड़ता है? बाइंग कैपेसिटी होता है, खरीदने की क्षमता, बाइंग कैपेसिटी आपने सुना होगा। तो यहां पर ये हो जाएगा first, buying capacity in the city, people here are also quite concern. People, people जो है वो कंसर्न है, वो लोगों के बारे में चिंतित हैं। ठीक है, अबाउट, अब अबाउट के बाद क्या आ सकता है? वो कंसर्न है किस बारे में? एनवायरमेंट एंड हेल्थ के बारे में। तो वाई, जेड और एक्स ही इसका सीक्वेंस बनेगा। Y, Y Z and X, Y Z and X, ये सीक्वेंस बनेगा इसका। ठीक है, तो ये टीयर वन में इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं। अब यहां पर देखिए PQRS का एक दूसरी तरह, दूसरे टाइप का क्वेश्चन लिया है मैंने। बट से सेंटेंस स्टार्ट नहीं हो सकता, इट वॉज, इट से स्टार्ट नहीं हो सकता, बट एक कनेक्टिंग वर्ड स्टार्ट नहीं होगा, इट एक प्रोनाउन स्टार्ट नहीं होगा, मोहन लाल से स्टार्ट होगा, ही से स्टार्ट नहीं होगा। Mohan Lal train was late and it reached Kolkata a little after midnight, ये हो जाएगा फर्स्ट। ठीक है, इसके बाद मोहनलाल की ट्रेन की विजिट की बात हो रही है। It was his first visit to the city. देखिए यहां पर कोलकाता आया है, कोलकाता नाउन, और उस नाउन को रिप्लेस किया है यहां पर on the city, to the city, ठीक है। तो आर एंड क्यू ही इसमें स्टार्टिंग सेंटेंस बनेंगे, R and Q, R Q, हाँ देखिए इसमें आर क्यू नहीं है, इसमें आर क्यू नहीं है, इसमें है आर क्यू, इसमें आर क्यू नहीं है, यही आपका आंसर होगा। देखिए मैंने चार में से केवल दो ही सेंटेंस पढ़े और सही आंसर आपका निकाल दिया। तो इस तरीके से आप टाइम को बचाते हैं और हाई स्कोर आप कर सकते हैं। अब यहां पर देखिए एंड से सेंटेंस स्टार्ट नहीं होगा, इफ से हो सकता है। वंस यू, एक बार आप ऐसा कर लेते हैं, इससे स्टार्ट नहीं होगा, देन से भी स्टार्ट नहीं होगा, यहां से स्टार्ट हो सकता है इफ से, ठीक है। If you transform your energy positively it naturally becomes compassion and love, ठीक है। If you transform your energy positively it naturally becomes compassion and love and slowly, उसके बाद इस सेंटेंस को मैं एक्सटेंड करूंगा इसके द्वारा, and slowly you reach the pinnacle of self awareness, ठीक है। क्यू पी का ही इसमें पेयर बन सकता है, ठीक है। उसके बाद आप वंस बोलेंगे, उसके बाद फिर देन बोलेंगे, क्यू पी आर एस का एक पेयर बनेगा इसमें, क्यू पी आर एस, ये है इसका आंसर, ठीक है। तो जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो काफी अच्छे तरीके से ये क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि इसमें आप हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हैं। और टीयर टू में बड़े बड़े लंबे लंबे सेंटेंसेस भी आते हैं, तो वो भी मैं आपको करवाऊंगा और उनको भी आप अच्छे तरीके से कर पाएंगे, ठीक है। तो कैसा लगा ये क्लास, और कोई भी आपको डाउट या क्वेरी है इस क्लास के बारे में तो इन नंबर्स पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, अपना फीडबैक इस ईमेल आईडी पर भी मुझे दे सकते हैं। एग्जामिनी डॉट इन पर डिस्कशन ग्रुप है, उसको भी आप ज्वाइन करें ताकि आप दूसरे स्टूडेंट्स के साथ डिस्कस कर सकें और काफ़ी सारी चीज़ों को शेयर कर सकें। इंग्लिश आई क्यू डॉट इन ये मेरी ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आ, मैं फ्री ब्लॉग्स लिखता हूँ, इनको भी आप पढ़ें, इसमें मैं क्वेश्चंस रहते हैं इसमें, और यहाँ से फ्री कंटेंट भी यहाँ पर अवेलेबल है, तो उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.